नमश्पर दोसु फिर से स्वागत आपके नए वीडियो के साथ दोसु इस वीडियो में आपको बताने वाले हूं Realme 8S में आप यहाँ पे message tone change कैसे कर सकते हैं या फिर sound इसके लिए आप message box पे जाएंगे और message box जब open करेंगे तो इस type का option आपको देखने को मिलेगा आप यहाँ पे 3 dot पे जाएंगे setting पे जाएंगे और यहाँ पे notification वाले section पे click करेंगे और यहाँ से आप स्क्रॉल करके incoming message का option है आप इस पे click कर लेंगे और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको steps option देखने को मिलेगा ringtone पे आप click करेंगे तो ringtone पे यहाँ से आप जाके इसे change कर सकते हैं तो जो sound आप यहाँ पे लगाएंगे message ringtone वही selected हो जाएगा यहाँ पे और यहाँ से select from file में से भी आप choose कर सकते हैं ठीक है जो आपको पसंद आ रहा है वो click कर लेंगे और back कर लेंगे तो आपका यहाँ पे ringtone set हो चुका है message का अगर आपको silent पसंद है तो none पे click कर देंगे तो silent हो जाएगा इन वे से कोई करना है तो इन वे से कर देंगे जिसके आगे blue color का यह आपको dot देखने को मिलेगा यानि कि यह वाला selected है इतना करने के बाद यहाँ पे back कर देंगे और यहाँ पे vibration अगर आपको पसंद है ringtone के साथ तो vibration आप on रखेंगे अगर नहीं पसंद है तो off कर सकते हैं तो इस steps यहाँ पे आप सेटिंग कर लिजिएगा incoming message tone की तो I hope गए इस वीडियो आपको पसंद आया होगा चलिए मिलते हैं आपको एक next वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार